जेडीयू के अंदर Ashok Choudhary को अब जेडीयू के नेता हो या फिर कार्यकर्ता पूरी तरीके से साइड कर चुका है। Ashok Choudhary वाली कुर्सी पर अब एक दलित नेता के तौर पर Shyam Rajak बैठ चुके हैं। नमस्कार, The India Top देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ बिरजू सिंह। Shyam Rajak की एंट्री के साथ ही Ashok Choudhary की नाराजगी खुलकर सामने आ गई थी, चूंकि Ashok Choudhary को ऐसा संभवतः लगा होगा कि अब मेरी कुर्सी पर Shyam Rajak बैठ जाएंगे। Shyam Rajak बड़े नेता है, Shyam Rajak का ग्राउंड पर भी मजबूत स्थिति है। Ashok Choudhary उनके मुकाबले में कहीं नहीं दिख सकते हैं। Ashok Choudhary की पहचान सिर्फ इतना ही है कि वो एक नीतीश कुमार के करीबी नेता है, करीबी मंत्री है। इसके अलावा ग्राउंड पर उनका कुछ नहीं है, ऐसा उनके बारे में कहा जाता है। देखिए, जेडीयू के अंदर Ashok Choudhary को लेकर विवाद भी खूब हुआ और कहा जा रहा है कि नीतीश कुमार ने बेशक बड़ी जिम्मेदारी Ashok Choudhary को दे दी है, लेकिन Ashok Choudhary और नीतीश कुमार के बीच की दूरियां काफी ज्यादा बढ़ गई है। मानो Ashok Choudhary का भी वही हाल होगा जो कभी आरसीपी सिंह का हुआ था। और ऐसा हम क्यों कह रहे हैं, दरअसल अब पार्टी के जो नेता है, मंत्री हैं, वो भी Ashok Choudhary को इग्नोर करने लगे हैं। इस तस्वीर को देखिए, ये तस्वीर जगह-जगह लगाया जा रहा है। पार्टी के जो वरिष्ठ नेता हैं और Bihar सरकार में जो मंत्री हैं रत्नेश सदा, दलित समाज से आते हैं, उन्होंने पोस्टर लगवाया है, नशा का जो हुआ शिकार उजरा उसका घर परिवार। जागरूकता जो है वो कार्यक्रम चलाया जा रहा है जेडीयू की तरफ से और उसको लेकर पोस्टर लगाई गई है। और उस पोस्टर में नीतीश कुमार हैं, संजय झा हैं, विजय चौधरी हैं, विजेंद्र यादव हैं, श्रवण कुमार हैं, प्रदेश अध्यक्ष उमेश कुशवाहा हैं और संजय गांधी के अलावा भी कई नाम हैं। Shyam Rajak की तस्वीर है। बड़ी बात यह है कि Shyam Rajak की तस्वीर है, ये कोई बड़ी बात नहीं है। Shyam Rajak पार्टी के नेता है, राष्ट्रीय महासचिव है, उनकी तस्वीर है तो ये चौंकने वाली बात नहीं है। लेकिन Ashok Choudhary की तस्वीर इसमें नहीं है, ये बड़ी बात है। और कहा जा रहा है कि Ashok Choudhary की पोस्टर में से तस्वीर हटाकर उस उनकी जगह पर जो है वो Shyam Rajak को बैठाया गया है, उनकी तस्वीर लगाई गई है। और ये तस्वीर न सिर्फ पोस्टर में दिख रही है बल्कि हकीकत भी कुछ ऐसा ही है। मानो नीतीश कुमार ने भी अब इशारे इशारों में कह दिया है कि Ashok Choudhary वाली कुर्सी पर जेडीयू के अंदर नीतीश कुमार के बगल में एक दलित नेता के तौर पर अब Ashok Choudhary नहीं बल्कि Shyam Rajak बैठ गए हैं। और इसीलिए पार्टी के जो नेता हैं, मंत्री हैं, वो भी पोस्टर से Ashok Choudhary को पूरी तरीके से अब आउट कर चुके हैं। जेडीयू के अंदर Ashok Choudhary का पक्ष लेने वाला आपको कोई व्यक्ति नजर नहीं आएगा। क्योंकि आपको याद होगा Ashok Choudhary ने बिना नाम लिए हुए नीतीश कुमार पर कविता के माध्यम से बड़ा हमला बोला था, नीतीश कुमार को लेकर बड़ी बात कही थी। हालांकि वो बाद में कहे कि भाई मुझे अच्छा लगा, किसी ने भेजा था इसीलिए हमने पोस्ट कर दिया। जिसके बाद उन्हें मुख्यमंत्री आवास बुलाया गया, फटकार लगाई गई नीतीश कुमार द्वारा कि आप ये सब क्या कर रहे हैं, आप फालतू की चीजों में अपना समय क्यों बर्बाद कर रहे हैं, आपको संगठन पर ध्यान देना चाहिए। तो आप कभी मीडिया में बयानबाजी करते हैं, कभी पार्टी के नेताओं से लड़ जाते हैं, कभी ललन सिंह तो कभी संजय झा तो कभी विजय चौधरी से लड़ जाते हैं। क्या ये पार्टी हित में हो सकता है? नीतीश कुमार ने जमकर फटकार लगाई थी, जिसके बाद Ashok Choudhary थोड़ा उनका तेवर जो है वो सही हुआ था। उसके बाद बड़ी जिम्मेदारी पैच उसके बाद बड़ी जिम्मेदारी Ashok Choudhary को मिली थी। और अब देखिए पार्टी के नेता जो पोस्टर लगा रहे हैं उस पोस्टर से भी Ashok Choudhary को आउट कर दिया जा रहा है। रत्नेश सदा दलित नेता है, Bihar सरकार मंत्री है, उन्होंने जागरूकता को लेकर पोस्टर लगाई है और उस पोस्टर से Ashok Choudhary को आउट करके उनकी जगह पर Shyam Rajak को जगह जो है वो दी गई है। इसीलिए सवाल है कि क्या Ashok Choudhary वाली कुर्सी पर Shyam Rajak को न सिर्फ नीतीश कुमार ने बैठाया बल्कि पार्टी का एक एक कार्यकर्ता नेता इस बात को मान चुका है कि Ashok Choudhary और नीतीश कुमार के बीच अब सब कुछ ठीक नहीं रह गया है। आपकी क्या राय है? आप अपनी राय को कमेंट्स बॉक्स में रखिए। अगर आप मेरे चैनल को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो कर लीजिए।